नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले दोस्तों हिंदी में पुरस्कार से संबंधित 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न मिलने वाले हैं आज आपको। पुरस्कार से संबंधित जितने भी प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं उन सभी प्रश्नों को लिया गया है। कब मिला, किसको मिला और कौन सी रचना पर मिला पुरस्कार, उन सभी के बारे में हम जानकारी देंगे। हर प्रश्न को आपको अच्छे से समझाया जाएगा, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। अंत में हमें जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे ऐप्स TET SUCCESS को आपने डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ही जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। और जितनी भी हम यहाँ पर वीडियो बनाते हैं उनकी पीडीएफ भी आपको वहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपनी रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि वहाँ ऐप्स आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को उनकी किस कृति पर भारतीय Gyanpith Puraskar मिला? यदि प्रश्न को दोस्तों आप ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ आ, आ जाएगा कि एक प्रश्न में से दो तीन प्रश्न बन रहे हैं। देखिए यहाँ पर पूछा जा सकता है कि भारतीय Gyanpith Puraskar किसको मिला, चार विकल्प दे देंगे, उसमें महादेवी वर्मा का भी नाम रहेगा। तो आपको यदि पता होगा तो आप राइट आंसर लगा सकते हो। यहाँ पर प्रश्न में पूछा जा सकता है कि महादेवी वर्मा को कौन सा पुरस्कार मिला और वहाँ पर Gyanpith Puraskar और, और भी जो पुरस्कार है उनको ऐड करके बता दिया जाएगा। यदि आपको पता होगा कि उनको भारतीय Gyanpith Puraskar मिला तो आप राइट आंसर लगा सकते हैं। पर यहाँ पर पूछा गया है कि वो कौन सी कृति है जिस पर भारतीय Gyanpith Puraskar मिला महादेवी वर्मा को। रश्मि है, साध्य गीत है, यामा है या फिर निहार है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये चारों ही जो यहाँ पर आपको दोस्तों कृति दिख रही है या फिर रचना दिख रही है, चारों ही महादेवी वर्मा की कृति है। पर यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी भारतीय Gyanpith Puraskar मिला, किस कृति को भारतीय Gyanpith Puraskar मिला, तो वो है यामा। शायद आप सभी को पता भी होगा इसके बारे में। और ये कब मिला था, तो ये उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में Gyanpith Puraskar प्राप्त हुआ था यामा पर, याद रखिएगा। और इनको आधुनिक युग की मीरा के नाम से भी इनको जाना जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। प्रश्न में पूछा जाता है कि किसको आधुनिक युग की मीरा के नाम से जाना जाता है, तो वो है महादेवी वर्मा। और भी दोस्तों इनकी कृतियां हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि नीरजा है, दीपशिखा है, सत्यपर्णा है, पथ के साथी है, मेरा परिवार है, अतीत के चलचित्र है और स्मृति की रेखाएं, ये सभी महादेवी की कृति है। तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक एक प्रश्न की आपको अच्छे से जानकारी दे रहा हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न में पूछा गया है, सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा पर कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया। यहाँ पर आपको चित्र दिख रहा होगा, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा पर कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया। Gyanpith Puraskar, साहित्य अकादमी, व्यास सम्मान या फिर हिंदी अकादमी। जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों आपको इसका सही आंसर पता होगा। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा पर जो पुरस्कार प्रदान किया गया वो है Gyanpith Puraskar. और यह सूची जिनको Gyanpith Puraskar मिल चुका है उसकी सूची है, आप देख सकते हैं और शायद आपको पता भी होगा। यहाँ पर इसको आपको अच्छे से ध्यान से देखना है, पढ़ना है, क्योंकि इसी से संबंधित और भी प्रश्न आपके सामने आने वाले हैं। देखिए एक प्रश्न और पूछा जाता है यहाँ पर, कि हिंदी साहित्य में प्रथम Gyanpith Puraskar प्राप्त करने वाली रचना कौन सी थी, तो वो रचना थी चिदम्बरा। यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस सौ अड़सठ में Gyanpith Puraskar मिला था सुमित्रा नंदन पंत पंत को, कौन सी कृति पर? चिदम्बरा पर। और ये हिंदी साहित्य में प्रथम Gyanpith Puraskar प्राप्त करने वाली रचना थी। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस सौ बहत्तर में रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी कृति पर मिला था। उन्नीस सौ अठहत्तर अज्ञेय जी को कितनी नावों में कितनी बार, उन्नीस सौ बयासी को महादेवी वर्मा यामा, उन्नीस सौ बानवे की बात करें, उन्नीस सौ निन्यानवे की, दो हज़ार पाँच की, दो हज़ार नौ की, दो हज़ार तेरह की और दो हज़ार सत्रह की। यहाँ पर आप सभी के नाम देख सकते हैं, कौन सी कृति पर मिला था और कब मिला था। तो आप इसको अच्छे से ध्यान से पढ़ सकते हैं और आने वाले जो प्रश्न है उनका सही आंसर आप अच्छे से दे सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कब किसको और कौन सी रचना पर Gyanpith Puraskar मिला। उसके बाद आप आगे के जो प्रश्न है उसका आंसर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर तीसरा प्रश्न उसी पर आधारित है, रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी पर किस वर्ष भारतीय Gyanpith Puraskar मिला? देखिए थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था, रामधारी सिंह दिनकर यहाँ पर देखिए देख सकते हैं आप उन्नीस सौ बहत्तर में मिला था और कौन सी रचना पर मिला था? उर्वशी पर। तो आप यहाँ पर आसानी से आंसर दे सकते हैं कि ये द वाला आंसर हमारा सही रहेगा। उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में उर्वशी पर इनको भारतीय Gyanpith Puraskar मिला था रामधारी सिंह दिनकर को। तो यहाँ पर द वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी के किस कवि को भारतीय Gyanpith Puraskar सबसे पहले मिला? यदि आपने उस चित्र को अच्छे से समझा होगा, पढ़ा होगा, तो ही आप इसका आसानी से आंसर दे सकते हैं। एक बार फिर मैं उस चित्र के माध्यम से आपको समझाना चाहूँगा। मैंने आपको शुरू में ही बताया था किसको मिला था सबसे पहले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सुमित्रा नंदन पंत को मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था। कौन सी कृति पर मिला था? चिदम्बरा पर मिला था। तो आप यहाँ पर देखकर दोस्तों आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं। तो मैंने आपको बताया, उसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो दा वाला रहेगा। हिंदी के सुमित्रा नंदन पंत को भारतीय Gyanpith Puraskar सबसे पहले मिला। यहाँ पर द वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, धर्मवीर भारती को किस कृति पर व्यास सम्मान दिया गया? यहाँ पर व्यास सम्मान के बारे में बात हो रही है, तो जितने भी व्यास सम्मान अभी तक मिले हैं जिनको, उनकी सूची दोस्तों प्रश्न के नीचे ही है। सबसे पहले इस प्रश्न के आंसर के बारे में जान लेते हैं, फिर हम सूची के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर धर्मवीर भारती को किस कृति पर व्यास सम्मान दिया गया, तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा सपना अभी भी। और यहाँ पर मैं बता दूँ आपको, जो सपना अभी भी है दोस्तों, ये एक काव्य संग्रह है और इनको कब दिया गया था व्यास सम्मान दोस्तों धर्मवीर भारती को, तो याद रखिएगा इनको उन्नीस सौ चौरानवे में दिया गया था व्यास सम्मान। अब बात आती है कि व्यास सम्मान जो है दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई थी, व्यास सम्मान की शुरुआत कब हुई थी, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में व्यास सम्मान की शुरुआत हुई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में धर्मवीर भारती को सपना अभी भी, जो कि एक काव्य संग्रह है, इस पर व्यास सम्मान मिला था धर्मवीर भारती को, याद रखिएगा। और यहाँ जो पुरस्कार है दोस्तों व्यास सम्मान पुरस्कार, ये Gyanpith Puraskar के बाद भारत में दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा साहित्य सम्मान है। याद रखिएगा, जो व्यास सम्मान पुरस्कार है ये Gyanpith Puraskar के बाद भारत में दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा साहित्य सम्मान है। तो यहाँ पर आपको पता चल ही गया होगा कि कौन सा हमारा सही आंसर होगा, पहला वाला हमारा राइट आंसर होगा। यहाँ पर मैंने सूची की बात की थी दोस्तों, तो आप इस सूची के माध्यम से जान सकते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से अब तक जो व्यास सम्मान विजेता है उनकी सूची के माध्यम से आप नाम जान सकते हैं, कब किसको और कौन सी रचना पर व्यास सम्मान मिला आप यहाँ पर देख सकते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरुआत हुई थी, किसको मिला था सबसे पहले व्यास सम्मान, तो ये रामविलास शर्मा को मिला था। कौन सी कृति पर, तो भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी की कृति पर इनको व्यास सम्मान मिला था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं धर्मवीर भारती उन्नीस सौ चौरानवे में मिला था इनको सपना अभी भी, जो कि एक काव्य संग्रह है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैं सभी जितने भी नाम है वो नहीं पढ़ूंगा, टाइम खराब होगा। आप वीडियो को पुश करके इन सभी के नाम कब मिला था, किसको मिला था और कौन सी कृति पर मिला था, इन सबको आपको ध्यान में रखना है और आने वाले जो प्रश्न है उनका सही आंसर आपको देना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा रचनाकार उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के भारत भारती सम्मान से अलंकृत है? यहाँ पर आपको बताना है कौन सा रचनाकार है जो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के भारत भारती सम्मान से अलंकृत है। सबसे पहले भारत भारती सम्मान के बारे में कुछ आपको जानकारी दे देता हूँ। भारत भारती पुरस्कार उत्तर प्रदेश का हिंदी संस्थान का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार है। ध्यान रखिएगा, जो भारत भारती पुरस्कार है ये उत्तर प्रदेश का हिंदी संस्थान का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ के माध्यम से साहित्यिक के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। याद रखिएगा, क्यों दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है भारत भारती सम्मान पुरस्कार। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है। अब बात आती है कि वो कौन सा रचनाकार है जो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के भारत भारती सम्मान से अलंकृत है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है वो केदारनाथ सिंह है। याद रखिएगा, केदारनाथ सिंह को दो हज़ार आठ में यहाँ पुरस्कार मिला था, भारत भारती सम्मान पुरस्कार। याद रखिएगा कब मिला था, दो हज़ार आठ में। और किस किस को मिला दोस्तों, इसकी सूची भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, भारत भारती पुरस्कार पाने वाले व्यक्तियों की सूची यहाँ पर दी गई है। महादेवी वर्मा को भी मिल चुका है दोस्तों भारत भारती पुरस्कार उन्नीस सौ बयासी में, धर्मवीर भारती को उन्नीस सौ नब्बे में, जगदीश गुप्त को उन्नीस सौ अंठानवे में, जानकी वल्लभ शास्त्री को दो हज़ार एक में, नामवर सिंह को दो हज़ार पाँच में, परमानंद श्रीवास्तव को दो हज़ार छह में, रामदरस मिश्र को दो हज़ार सात में। यहाँ पर प्रश्न में केदार सिंह, केदारनाथ सिंह का बारे में जिक्र हुआ था, मैंने बताया था आपको दो हज़ार आठ में मिला था इनको। अशोक वाजपेयी को दो हज़ार आठ में, महीप सिंह को दो हज़ार नौ में, कैलाश वाजपेयी को दो हज़ार दस में, गोविंद मिश्र को दो हज़ार ग्यारह में, गोपाल दास नीरज को दो हज़ार बारह में, दूधनाथ सिंह दो हज़ार तेरह में, काशीनाथ सिंह दो हज़ार चौदह में, विश्वनाथ त्रिपाठी दो हज़ार पंद्रह में, डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित दो हज़ार सोलह में, डॉक्टर रमेश चंद्र शाह दो हज़ार सत्रह में और उषा किरण खान को दो हज़ार में भारत भारती पुरस्कार ये पाने वाले व्यक्ति हैं। इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जो प्रमुख है दोस्तों उन्हीं को लिया गया है। तो ध्यान दीजिएगा, इन सभी को भारत भारती पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। कब हुआ है इसके बारे में भी मैंने आपको जानकारी दे दी, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से सरस्वती सम्मान किस साहित्यकार को प्राप्त हुआ? यहाँ पर सरस्वती सम्मान के बारे में आपको बताना है कि ये किस साहित्यकार को प्राप्त हुआ। इसकी सूची आपको मिल जाएगी किस किस को अभी तक सरस्वती सम्मान मिल चुका है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान ये दोनों की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। यहाँ पर आपको याद रखने में आसानी होगी, व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान इन दोनों की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। अब यहाँ पर सरस्वती सम्मान किस साहित्यकार को प्राप्त हुआ था? तो ये हरिवंश राय बच्चन को प्राप्त हुआ था सरस्वती सम्मान, और ये पहले व्यक्ति थे जिनको सरस्वती सम्मान प्राप्त हुआ, हरिवंश राय बच्चन। तो याद रखिएगा यहाँ पर द वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। और यहाँ पर आप सूची के माध्यम से देख सकते हैं कब किसको सरस्वती सम्मान प्राप्त हुआ वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार उन्नीस तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको आसानी से आप पढ़ सकते हैं। तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, उसके बाद ही आप आगे के प्रश्न को देखिएगा। यहाँ पर पढ़ना मुमकिन नहीं है, यदि मैं पढ़ूंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, और मैं पढ़ूंगा आप पढ़ूँ बात एक ही है, पढ़ना ही है इसको, तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आप अगले प्रश्न की ओर बढ़िएगा। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सी कृति साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में पूछा गया है वो कौन सी कृति है जो साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत नहीं है। यदि मैंने अभी तक जो सात प्रश्न बताए हैं उसको अपने अच्छे से याद करा होगा या फिर ध्यान में रखा होगा तो इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं कि वो कौन सी कृति है जो साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत नहीं है। तो वहाँ कृति कितनी नावों में कितनी बार है इसके बारे में पहले बता चुका हूँ कि यहाँ जो कृति है इसको साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं मिला है, इसको Gyanpith Puraskar से सम्मानित यह रचना है। और ये किसके द्वारा लिखी गई, कितनी नावों में कितनी बार, तो ये अज्ञेय जी द्वारा लिखी गई। और इसको कब Gyanpith Puraskar प्राप्त हुआ, तो इसको उन्नीस सौ अठहत्तर में प्राप्त हुआ था। याद रखिएगा उन्नीस सौ अठहत्तर में कितनी नावों में कितनी बार जो अज्ञेय जी द्वारा लिखी गई इसको Gyanpith Puraskar प्राप्त हुआ। नीला चांद, अकाल में सारस और आंगन के पार द्वार, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कितनी नावों में कितनी बार और आंगन के पार द्वार, ये दोनों के जो रचनाकार है वो अज्ञेय जी है। एक रचना को Gyanpith Puraskar प्राप्त हुआ और दूसरी को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ। कब हुआ आंगन के पार द्वार, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ये उन्नीस सौ चौंसठ में इसको साहित्य अकादमी जो पुरस्कार प्राप्त हुआ। और कितनी नावों में कितनी बार इसके बारे में बता चुका हूँ, ये उन्नीस सौ अठहत्तर में Gyanpith Puraskar प्राप्त हुआ था, कितनी नावों में कितनी बार। अब नीला चांद और अकाल में सारस, इन दोनों के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए नीला चांद, नीला चांद दोस्तों ये एक उपन्यास है, इसके रचनाकार शिव प्रसाद सिंह है। और इस रचना को दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला, तो याद रखिएगा इसको उन्नीस सौ नब्बे में मिला था। नीला चांद एक उपन्यास है, इसके रचनाकार शिव प्रसाद सिंह है और उन्नीस सौ नब्बे में इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था नीला चांद को। चलिए अकाल में सारस के बारे में बात कर लेते हैं। ये दोस्तों काव्य है अकाल का सारस, इसके रचनाकार केदारनाथ सिंह है और इस रचना को जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था वो 1989 में मिला था। याद रखिएगा 1989 में अकाल में सारस को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला और इसके रचनाकार केदारनाथ सिंह है। इन चारों के बारे में दोस्तों मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, इन चारों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो बा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी कविता के लिए साहित्य अकादमी का पुरस्कार किस कवि को नहीं मिला? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। हिंदी कविता के लिए पूछा गया है साहित्य अकादमी का पुरस्कार किस कवि को नहीं मिला? महादेवी वर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, सुमित्रा नंदन पंत या फिर अज्ञेय। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा को दोस्तों साहित्य अकादमी का पुरस्कार नहीं मिला है। मैं महादेवी वर्मा के बारे में पहले ही बता चुका हूँ, इनको Gyanpith Puraskar मिला है यामा रचना के लिए। कब मिला है? उन्नीस सौ बयासी में। इसके बारे में पहले ही आपको बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं माखनलाल चतुर्वेदी के बारे में, सुमित्रा नंदन पंत के बारे में, अज्ञेय जी के बारे में अभी मैंने आपको बताया। साहित्य अकादमी पुरस्कार इन तीनों को मिला है। माखनलाल चतुर्वेदी को कौन सी रचना पर मिला है और कब मिला है? तो माखनलाल चतुर्वेदी को हिम तरंगिनी जो कि एक काव्य है, याद रखिएगा माखनलाल चतुर्वेदी को हिम तरंगिनी जो कि एक काव्य है, इस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ पचपन में, याद रखिएगा उन्नीस सौ पचपन में। यहाँ पर मैं आपको लिखकर बता देता हूँ। अब बात कर लेते हैं सुमित्रा नंदन पंत की। देखिए सुमित्रा नंदन पंत की कला और बूढ़ा चांद जो कि एक काव्य है, इस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ साठ को, याद रखिएगा सुमित्रा नंदन पंत को उन्नीस सौ साठ में मिला था, माखनलाल चतुर्वेदी को उन्नीस सौ पचपन में मिला था। अज्ञेय जी के बारे में बता चुका हूँ, आंगन के पार द्वार जो कि एक काव्य है, इनको उन्नीस सौ चौंसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो इन सभी के बारे में बता चुका हूं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, नरेश मेहता को उनकी किस कृति पर भारतीय Gyanpith Puraskar मिला? भारतीय Gyanpith Puraskar की सूची दोस्तों मैं पहले ही आपको बता चुका हूं चित्र के माध्यम से। यदि आपने उसको ध्यान से पढ़ा होगा तो यहां पर आप गलती नहीं करेंगे, राइट आंसर बताएंगे। तो यहां पर जो नरेश मेहता को उनकी संपूर्ण साहित्य पर भारतीय Gyanpith Puraskar मिला, कौन सी कृति पर मिला था? भारतीय Gyanpith Puraskar संपूर्ण साहित्य पर कब मिला था? तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, उन्नीस सौ बानवे में, याद रखिएगा उन्नीस सौ बानवे में संपूर्ण साहित्य पर भारतीय Gyanpith Puraskar मिला था नरेश मेहता को। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो दा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी के किस कथाकार को साहित्य अकादमी पुरस्कार पहले मिला? प्रश्न के माध्यम से ही आपको बताना है कि किस कथाकार को साहित्य अकादमी पुरस्कार पहले मिला। भगवती चरण वर्मा को, अमृत राय को, अमृत लाल नागर को या फिर जैनेन्द्र कुमार को। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा भगवती चरण वर्मा को। भगवती चरण वर्मा को दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार पहले मिला, क्योंकि भगवती चरण वर्मा को उन्नीस सौ इकसठ में मिला था। अमृत राय की बात करें तो उनको उन्नीस सौ तिरसठ में मिला था। जैनेन्द्र कुमार की बात करें तो इनको उन्नीस सौ छाछठ में मिला था और अमृतलाल नागर की बात करें तो इनको उन्नीस सौ सड़सठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इनको कौन सी रचना पर मिला था। देखिए भगवती चरण भगवती चरण वर्मा के बारे में बात करें तो इनको भूले बिसरे चित्र जो कि एक उपन्यास है उन्नीस सौ इकसठ में मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार। अमृत राय की बात करें तो इनको कमल का सिपाही जो कि एक जीवनी है इनको उन्नीस सौ तिरसठ में मिला था यहाँ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार। और जैनेन्द्र कुमार की बात करें तो इनको मुक्तिबोध जो कि एक उपन्यास है उन्नीस सौ छाछठ में मिला था यहाँ पुरस्कार। और अमृतलाल नागर की बात करें तो अमृत और विष जो कि एक उपन्यास है उन्नीस सौ सड़सठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला था। तो इन चारों के बारे में मैंने आपको बता दिया, अच्छे से आपको ध्यान में रख लेना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, भीष्म साहनी को उनकी किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया? यहाँ पर आपको बताना है कौन सी कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया भीष्म साहनी को। पटरिया, भटकती राख, वांगचू या फिर तमस। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा तमस। तमस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया भीष्म साहनी को। और कब किया गया था यहाँ पुरस्कार प्रदान? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ पचहत्तर में तमस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया भीष्म साहनी को। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो दावाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का भारत भारती सम्मान किसने ग्रहण नहीं किया? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में पूछा गया है उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का भारत भारती सम्मान किसने ग्रहण नहीं किया। इसकी सूची में पहले ही बता चुका हूं भारत भारती सम्मान की, तो आपको पता होना चाहिए किसको भारत भारती सम्मान नहीं मिला या फिर किसने ग्रहण नहीं किया। महादेवी वर्मा ने, अज्ञेय ने, रामविलास शर्मा ने या फिर श्री नारायण चतुर्वेदी ने। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा श्री नारायण चतुर्वेदी ने भारत भारती सम्मान ग्रहण नहीं किया। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो दावाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सुरेंद्र वर्मा को मुझे चांद चाहिए उपन्यास पर कौन सा सम्मान मिला? यहाँ पर आपको बताना है सुरेंद्र वर्मा को मुझे चांद चाहिए जो कि एक उपन्यास है, इस पर उनको कौन सा सम्मान मिला? Gyanpith Puraskar मिला, व्यास सम्मान मिला, साहित्य अकादमी मिला या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला मुझे चांद चाहिए उपन्यास पर सुरेंद्र वर्मा को। और कब मिला? तो ये मिला था उन्नीस सौ छियानवे को, याद रखिएगा उन्नीस सौ छियानवे को इनको आ, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था मुझे चांद चाहिए उपन्यास पर सुरेंद्र वर्मा को। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सावाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सन उन्नीस सौ अंठानवे का लोहिया साहित्य सम्मान किस साहित्यकार को प्रदान किया गया? यहाँ पर आपको बताना है जो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सन उन्नीस सौ अंठानवे का लोहिया साहित्य सम्मान है वो किस साहित्यकार को प्रदान किया गया? यशपाल जैन, जगदीश गुप्त, विजेंद्र स्नातक या फिर विष्णुकांत शास्त्री। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा विष्णुकांत शास्त्री साहित्यकार को प्रदान किया गया था लोहिया साहित्य सम्मान उन्नीस सौ अंठानवे का। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सवाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन 1969 में श्री लाल शुक्ल को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया? यहाँ पर उन्नीस सौ उनहत्तर में आपको बताना है कि श्री लाल शुक्ल को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। सीमाएं टूटती है, आदमी का जहर, राग दरबारी या फिर अज्ञातवास। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा राग दरबारी। राग दरबारी सन उन्नीस सौ उनहत्तर में श्री लाल शुक्ल को राग दरबारी कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निराला की साहित्य साधना पर रामविलास शर्मा को कौन सा पुरस्कार मिला? यहाँ पर आपको बताना है निराला की साहित्य साधना जो कि एक आलोचना है जिसके रचनाकार रामविलास शर्मा है, इनको कौन सा पुरस्कार मिला? भारत भारती सम्मान, साहित्य अकादमी सम्मान, व्यास सम्मान या फिर लोहिया सम्मान। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है निराला की जो साहित्य साधना है जो कि एक आलोचना है, इसके रचनाकार रामविलास शर्मा है और इसका प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ सत्तर, याद रखिएगा इसका जो प्रकाशन वर्ष है निराला की साहित्य साधना उन्नीस सौ सत्तर है और इनको साहित्य अकादमी सम्मान या फिर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला रामविलास शर्मा को। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, अज्ञेय को किस कृति पर भारतीय Gyanpith puraskar मिला? इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ। अज्ञेय को किस कृति पर भारतीय Gyanpith puraskar मिला? क्योंकि मैं उसे जानता हूँ, बावरा अहेरी, महावृक्ष के नीचे या कितनी नावों में कितनी बार। तो आप सभी को पता है कि कितनी नावों में कितनी बार कृति पर भारतीय Gyanpith puraskar मिला। अज्ञेय को कब मिला था इसके बारे में भी आपको पता होगा, उन्नीस सौ अठहत्तर में मिला था, याद रखिएगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो द वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ तिरानवे में व्यास सम्मान किस लेखक को मिला? मैं पहले ही दोस्तों व्यास सम्मान की जो सूची है आपको पहले ही बता चुका हूं, उसको आपको ध्यान से पढ़ना है और वहां पर देखना है कि सन उन्नीस सौ तिरानवे में व्यास सम्मान किस लेखक को मिला। शिव प्रसाद सिंह को, गिरजा कुमार माथुर को, नरेश मेहता को या फिर नामवर सिंह को। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा गिरजा कुमार माथुर को सन उन्नीस सौ तिरानवे में व्यास सम्मान मिला था। मैं वक्त के हूँ सामने जो कि एक काव्य है, इसके लिए गिरजा कुमार माथुर को उन्नीस सौ तिरानवे में व्यास सम्मान मिला था। किसके लिए? मैं वक्त के हूँ सामने जो कि एक काव्य संग्रह है। तो याद रखिएगा यहाँ पर बा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? यहाँ पर आपको बताना है रामधारी सिंह दिनकर को वो कौन सी रचना है जिस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। उर्वशी, संस्कृति के चार अध्याय, कुरुक्षेत्र या फिर दिल्ली। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा संस्कृति के चार अध्याय रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला रामधारी सिंह दिनकर को। आप सभी को पता होगा रामधारी सिंह दिनकर को एक और पुरस्कार मिला था Gyanpith puraskar, और कौन सी रचना पर मिला था? उर्वशी रचना पर Gyanpith puraskar मिला था और संस्कृति के चार अध्याय पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बावाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? मैं पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर बता देता हूं। चार विकल्पों में से आपको बताना है कि माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना पर Sahitya Akademi पुरस्कार मिला? हेम किरीटिनी, माता, हेम तरंगिनी या फिर किसी पर नहीं। तो इनको हेम तरंगिनी पर Sahitya Akademi पुरस्कार मिला था माखनलाल चतुर्वेदी को। ये कब मिला था? तो ये मिला था 1955 में। इसके बारे में पहले भी जिक्र कर चुके हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सवाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र को किस वर्ष उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के भारत भारती सम्मान से अलंकृत किया गया? इसकी सूची भी मैं पहले ही आपको बता चुका हूं भारत भारती सम्मान के बारे में, किन किन को भारत भारती सम्मान मिला। तो यहाँ पर आपको बताना है डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र को किस वर्ष उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के भारत भारती सम्मान से अलंकृत किया गया। तो इनको किया गया था वर्ष उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से किसे प्रथम बार भारत भारती सम्मान प्रदान किया गया? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से किसे प्रथम बार भारत भारती सम्मान प्रदान किया गया। यदि आपने सूची में ध्यान दिया होगा तो वहाँ पर सबसे पहले महादेवी वर्मा का नाम लिखा था और महादेवी वर्मा को ही प्रथम बार भारत भारती सम्मान प्रदान किया गया। कब किया गया था? उन्नीस सौ बयासी में। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको वहाँ पर लिखा दिख जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ पंचानवे को भारतीय Gyanpith puraskar किस भाषा के साहित्यकार को प्रदान किया गया? मैं सबसे पहले आपको बता दूं, जो सूची मैंने अभी तक आपको बताई है वो भारतीय Gyanpith puraskar के हिंदी भाषा के साहित्यकार को जो प्रदान किया गया भारतीय Gyanpith puraskar है उसके बारे में बताई गई है। यहाँ पर मराठी, मलयालम, कन्नड़ और, और भी जो भाषाएँ हैं उनकी जो भारतीय Gyanpith puraskar की सूची है उसके बारे में कोई जिक्र अभी तक नहीं किया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान से पढ़कर ही आंसर देना है कि सन उन्नीस सौ पंचानवे का भारतीय Gyanpith puraskar किस भाषा के साहित्यकार को प्रदान किया गया? हिंदी, मराठी, मलयालम या फिर कन्नड़। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा मलयालम। सन उन्नीस सौ पंचानवे का भारतीय Gyanpith puraskar मलयालम भाषा के साहित्यकार को प्रदान किया गया। यहाँ पर स वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, कुंवर नारायण को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया? यहाँ पर आपको बताना है कुंवर नारायण को उनकी कौन सी कृति है जिस पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया। आमने सामने, कोई दूसरा नहीं, हम तुम या फिर आत्मजयी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा आत्मजयी। आत्मजयी दोस्तों एक काव्य है और इनको उन्नीस सौ पंचानवे में व्यास सम्मान प्रदान किया गया कुंवर नारायण को। याद रखिएगा आत्मजयी जो कि एक काव्य है और इनको उन्नीस सौ पंचानवे में व्यास सम्मान प्रदान किया गया था कुंवर नारायण को। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो दा वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ चौरानवे का मूर्ति देवी पुरस्कार किस भाषा के लेखक को प्रदान किया गया? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। मूर्ति देवी पुरस्कार के बारे में बात हो रही है। सन उन्नीस सौ चौरानवे का मूर्ति देवी पुरस्कार किस भाषा के लेखक को प्रदान किया गया? हिंदी, मराठी, तमिल या फिर कन्नड़। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा मराठी। मराठी भाषा के लेखक को प्रदान किया गया सन उन्नीस का मूर्ति देवी पुरस्कार। अब बात आती है कि उस लेखक का नाम क्या है, मराठी लेखक का नाम। तो याद रखिएगा मराठी लेखक का नाम शिवाजी सावंत है। शिवाजी सावंत मराठी लेखक का नाम है, जिनको सन उन्नीस सौ चौरानवे को मूर्ति देवी पुरस्कार प्राप्त हुआ मराठी लेखक को। याद रखिएगा यहाँ पर बा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। कुछ बातें मूर्ति देवी पुरस्कार के बारे में याद होनी चाहिए कि मूर्ति देवी पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ समिति के द्वारा दिया जाने वाला प्रतिष्ठित साहित्य सम्मान है और इस पुरस्कार में दो लाख रुपए, प्रशस्ति पत्र, प्रतीक चिन्ह और वाग्देवी की प्रतिमा दी जाती है मूर्ति देवी पुरस्कार में। तो इन बातों का ध्यान भी आपको रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, विष्णु प्रभाकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? यहाँ पर विष्णु प्रभाकर के बारे में आपको बताना है कि इनको कौन सी कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। चार विकल्पों में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर पर दोस्तों इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला विष्णु प्रभाकर को। अब ये कब मिला था? तो याद रखिएगा ये उन्नीस सौ तिरानवे में मिला था। याद रखिएगा इनको उन्नीस सौ तिरानवे में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था विष्णु प्रभाकर को। याद रखिएगा यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ बानवे का भारतीय Gyanpith puraskar किस भाषा के लेखक को मिला? यहाँ पर सन उन्नीस सौ बानवे के बारे में आपको बताना है, भारतीय Gyanpith puraskar किस भाषा के लेखक को मिला? हिंदी, बंगला, तमिल या फिर मराठी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा हिंदी। सन उन्नीस सौ बानवे का भारतीय Gyanpith puraskar हिंदी भाषा के लेखक को मिला। अब किसको मिला था? ये मिला था नरेश मेहता को। याद रखिएगा इनके बारे में पहले ही बता चुका हूँ, संपूर्ण साहित्य पर इनको मिला था भारतीय Gyanpith puraskar. कब मिला था? उन्नीस सौ बानवे को मिला था। किसको मिला था? नरेश मेहता को मिला था और ये हिंदी भाषा के लेखक थे। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ संतानवे का साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में किस कवि को मिला? यहाँ पर आपको बताना है किस कवि को मिला दोस्तों सन उन्नीस सौ संतानवे का हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में। कृष्णा सोबती को, शिवमंगल हिंदी सुमन को, विष्णु प्रभाकर को या फिर लीलाधर जगुड़ी को। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा लीलाधर जगुड़ी को अनुभव के आकाश के चांद, जो कि एक काव्य है, इनको सन उन्नीस सौ संतानवे को साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में मिला। तो याद रखिएगा यहाँ पर दा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। कौन सी रचना पर मिला था इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार? अनुभव के आकाश में चांद, जो कि एक काव्य संग्रह है। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला और लास्ट प्रश्न है, श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया? वैसे तो इसकी सूची मैंने आपको बता दी है, फिर भी चार विकल्पों में से आपको बताना है। यदि आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं कि श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया। विश्रामपुर का संत, अज्ञातवास, सीमाएं टूटती है या फिर आदमी का जहर। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा विश्रामपुर का संत, ये कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया श्रीलाल शुक्ल को, जो कि एक उपन्यास है। और ये कब किया गया था? तो ये उन्नीस सौ में इनको व्यास सम्मान प्रदान किया गया था। याद रखिएगा उन्नीस सौ निन्यानवे में श्री लाल शुक्ल को विश्रामपुर का संत कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। और यहीं पर हमारे जो तीस प्रश्न थे दोस्तों पुरस्कार से संबंधित, तो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज के वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों अभी तक हमारे ऐप TET SUCCESS को आपने डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा और अपनी रेटिंग दे दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि वहाँ ऐप्स आपको कैसा लगा। तो चलिए यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। जल्द ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।